साथ्यों मुझे आध है कि प्रदान मंत्री बनने के बाद पहली बार कि 2014 में दिपावली के पर्व पर मैं सियाचीन चला गया था जवानों के साथ दिवाली मनाने के लिए तो बहुत लोगों को थोड़ा अश्च्रे हुआ जो हर के दिन यह क्या प्रदान मंत्री कर रहा है लेकिन अब तो आप भी मेरे भाव जानते हैं अगर दिवाली के पर्व पर अपनों के बीचे तो जाऊंगा अपनों से दूर कहा रहूँगा और इसलिए आज भी दिपावली के पर आप प्रके बीच में आया हूँ अपनों के बीच में आप भले बर्फिली पहड़ियों पर रहें या फिर रिगिस्तान में मेरी दिवाली तो आपके बीच आकर ही पूरी होती है आपके चहरों की रोनक देखता हूँ आपके चहरे की खुशियां देखता हूँ तो मुझे भी अनेक गुणा खुशी हो जाती है मेरी खुशी बढ़ जाती है इसी खुशी के लिए देश वांसियों के उल्लास को आप तक पहुंचाने के लिए आज मैं फिर एक बार इस रेगिस्तान में आपके बीच मैं आया हूँ और एक बात आपके लिए मैं तो हार का दीन है तो थोड़ी सी मिठाई भी लेके आया हूँ लेकिन यह सिरफ देश का प्रधान मंत्री मिठाई लेके नहीं आया है यह मेरी नहीं यह सभी देश वांचों के प्रेम और अपने पनका स्वाद भी उसके साथ लेकर आया हूँ इन मिठाईों में आप देश की हर मा के हाथ की मिठास अनुहव कर सकते हैं इस मिठाई में आप हर भाई बहन और पीता के आशिरवाद को मैसूस कर सकते हैं और इसलिए मैं आपके बीच अकेला नहीं आता मैं अपने साथ देश का आपके प्रति प्रेम आपके प्रति स्ने और आपके लिए आशिरवाद भी अधनी साथ लेकर के आता है प्रति के अधाए